नमस्ते जी कैसे हो आप लोग आई वो सब ठीप होंगे मेरे एक सस्क्राइबर है वो ब्रिज हाउस रहते हैं तो उन्होंने का मुझे ये टोपी सिखा दो तो मैंने एक साल पहले बनाई तो तो मैंने वीडियो नहीं बनाई थी तो मैं यूटूब चैनल पे नहीं आई थी त तो मैं उनको बताऊँ गया भी कि ये कैसी बनाई थी मैंने यह मैंने दसफंदे ढाल ले देखो एक सलाई निकाल रख्यें थी है अब ये डाले है चार चार पंदे बुल ले नहीं हो अ कि पिर जाली डाली पिर एक फंद सीधा व्लाइए बनाए फिर यह जाली डाली चार धर चार उधर हो जाएंगे दो पर जाली डालेगी उल्टी शितलाई में कुछ नहीं करना है उल्टी सलाही काली खाली फिल्टी बना देने हैं इस तरीके से फिर सिधी सलाई में अपके बार पांस हो जाएंगे पांस हो गए फिर जाली डालनी है फिर एक फंदा सिधा फिर जाली इसी तरीके से ये बढ़ते चले जाएंगे फंदे उल्टी सलाई उल्टी बनाने उल्टी में कुछ नहीं करने है यहां पे जाली डालनी है अब मुझे तो मैं तो एक साल के बच्चे का बना रहे हूं तो मुझे चाहिए एक साइड जाली के एक साइड यहां से यहां तक 27 फंदे यहां से यहां तक 27 फंदे 2 फंदे एक्स्ट्रा हैं वो जिस पे जाली डाल रहे हैं आप बड़े बच्चे का बना रहे हो तो आपको 2-4 फंदे फाल तो डालने पड़ेंगे तो शुरू तो दस फंदों से ही शुरू होगा लेकिन उपर आपको एक दो जाली जैसे मैंने 27 हैं तो आपके 29-39-30 कर देना 30-31 तक बस ज्यादा नी आप मोटी उन से बना रहे होंगे मैं पतली उन से बनाती हूं तो आपकी मोटी होगी तो आप मोटी उन से बना वोगे तो ये 8 फंदों का थोड़ा बड़े बच्चे का बना रहे हो तो आप 2-4 फंदे आपको 27 पंदे तक ऐसी जाएगा इसी तरीके से में आपको बुन के दिखाते हूं पहले 27 पंदे कमेरे여 27 फंदे हो गए इस तरीके से देखो जिस तरीके से बने गए यह मैंने बना लिया मैं बताऊंगे आपको की कान कैसे बनाना है अब जैसे मैं एदर बताऊंगे सेम ज़से हैं कान शावर गर्म बना हो है थे ऐसा जैसे आपको देखना कि मैंने मेरे amTIdaw हो गए थे यह यहां से तो मैं यहां बताते हूं कि कैसे करा है देखो पहले वाला फंदा तो हमने जो हमारा जाली वाला है इसको तो हमने पहले बुन देना है ठीक है अब इसका क्या करना हमने ऐसे पलटा के दो का एक कर देना है यह इधर से 2 एक कर देना अब ऑकी पूरी चलाई सीधी भुन के ले जाने हैं यहां तक है कि देखो आगए मैं कोने में आ गई हूं यह अब हमने आफरी फंदे से पहले दो का एक कर देना है कि यह ऐखो जब हमारे तीन दिराइगे तो पहले हमने यू derekmous ऑड़ ज़िए चाही की कने दीन बेलां और द्रूम एक टंपिर धुछ नदना है और कि शीम Κ्रणि में यहां से बनके यह दो हमने रख नहीं है यहीं से हमने वापिस हो जाना है जहां से हमने फंदा उतारा था पहले देखो जाली वाला अब की बार भी हमने यह उतार देना है फिर हमने फंदा यह चेंज करके यह करके दो का एक बना देना है इसी तरीके से यह बनता जाएगा दो दोनों तरफ से दोिक ael anthrop आओक करकर गyangता चला जाएगा जब तक हमारा यहां उपर एक खंद the ना रहे जा तब तक हम ने गटाते ही जाना इसी तरह की साही बंता जाए गाई यह देखो कोने में आ गए फिर हमने दो का एक कर दिया यह फिर एक फंदा सीधा बुन देना यह फंदा सीधा इसलिए बुन रहे है बाद में हमने फंदे उठाने कि हमारे डबल हो के आएगा उपर से नीचे को हुआ है 20 देखो इस त incentivर केसे घटके छला जाएगा तिर्शा अपने आप हो जाएगा यह उता रहा यह चेंज कर आएसे और सिदा अथर एक कोने में आगे आखरी में आगे पिर यह सलाई यू डाल नीया है इंद्धिक डालनी शलाई दो का एक किनारे में सीधा बन गया ऐसी करके जब तक मेरा ये थोड़ा बना के दिखाते हूं आपको थोड़ा सा बढ़ा करके देखो इस तरीके से ये बढ़ता गया इधर से भीगड़ी है इधर से भीगड़ी है ये तो आपको समझ में आई जाएगा ये देखो फंदा यू सटनी हमने देखे जब हमारा एक रहा जाएगा उपर की सिद बनाया उत्वाइब के लोगा हमने फंद हो गया डाया है यह देख में атर TRADER हमारी किनारी में आप इसमें एक समय फंदे दोनो तरफ से ठीक है यह एक कना tore भृटा करी आप भीर यह बुन्ना है इसको उतार दो, इसको बुनो, फिर अभी हमने क्या करना है, उल्टी से ये वाला फंदा उठाना है, कि नारी दिख जाती है अपने आप, कि कौन सा उठाना है, फिर वापिस, ऐसी करके हमने पूरे 27 फंदे होने चाहिए हमारे, दोनों तरब से हमारे 13 फंदे उठ जाएंगे देखो, अब ये, देखो, दिख रहा है न, ये, फंदा उठा लिया, फिर वापिस, ये देखो, एक किनारी का फंदा है न, जो ये, ये उठाया, ये बुना, दोनों तरब से एक एक फंदे उठाते होए, ऐसे हमारे ये डबल आ जाएगा, जैसे हमारे ये डबल आया, इस तरीके से डबल आजाए गाए दोनु से हमने वे अठाते हुए लाना है बुनते हुए आना है की दूती हम यह बना रहे हुए इधर का बना रहे हु कि ऐसी तरह से बने गार यह रहुगा. ऐसी फंदे उठेंगे, जैसे इसमें उठ रहा हैं जैसे इसमें बता रहे हूं मैं फंदे कैसे उठाने हैं, इसी तरीके से बनेगा हूँ, देखो, यह किनारी उठाईए, यह फंदा पड़ गया, इस तरीके से यह आ जाएगा, यह उल्टी सलाई बुन के लिए आई, दूसरे फंदे सलाई से उठाओ, यह फंदा ऐसे देखो, ऐसे बना लो बस हमें 13 फंदे इधर चाहे, 13 फंदे हमें इधर चाहे, एक हमारे पास था देखो, हो गए मेरे 27 फंदे, देखो इस तरीके से अब इसमें हमने चुन्नट डालना है, इसकी तरह, जैसे इसमें हमने चुन्नट डालना है, तो देखो मैं कैसे डाल रही हूँ, पहले किनारे का एक फंदा बुन देना है, ठीके, अब हमने क्या करना है, हमने 6 फंदे पहले पीछे के लाने है, आगे के बाद में बुनने है, पांस फंदे पहले मैं उतार रहे हूँ दो, तीन, चार, पांस ठीक है, अब हमने पीछे चे पहले छे फंदे बुंदे नहीं ये ये छे फंदे बुंदे नहीं पहले एक, दो तीन चार पांस और एक, छे ये छे फंदे हमने बुंदे अब हम इस सलाई में लेंगे इन फंदों को अब हमने इस सलाई में चड़ा दे फंदे अब हम ये पांस फंदे भी बुंदेंगे एक, दो तीन चार और एक, पांस पांस फंदे, छे फंदे पहले बुंदे पांस फंदे फिर मोर डाल के बना दे अब हमने तीन पिले इन फंदे बनाने हैं एक, दो तीन फिर वही करने हमने, पांच फंद्य हमने पहले बुनने, छे फंद्य हमने पीछे ले जाने हैं, तो हम छे फंद्य को पहले उतार देंगे दूसरी सलाई पे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे फंद्य हमने पीछे उतार दें, अब हम पहले पांच फंद्य आगे से बु दूसरे में भी बिल्कुल ऐसी ही बनाना आपने यह हो गया पांच फंदे बुन गए आप इन फंदुका हम इस वाली सलाई में ले लेंगे अब हमने जहां यह एक रहरा था उस सलाई में हमने यह ले ले चे को भी हम एसे बन देंगे सीधा बन देंगे एक दो तीन चार पांच छे अब एक फंदौ हमारा यह है इसको भी बन देना है पहले हमने एक फंदा पहले सीधा बुना थो नहीं फिर हमने पांस छे फंदे पीछे के पहले बुने थे पांस का मोड आगे डाला था तीन सीधे बनाए थे फिर इधर से पांस पहले बनाए थे छे फिर मोड के पीछे करे थे फिर एक फंदा बुना था सेम इसी तरह से इसमे में भी आएगा वही तीन फंद भीज में पिलें छे और पांग छे और पांग इसी तरीके से आएंगे इसमें अब मैं इन फंदों को खाली बिना बुने हुए सारे फंदों को एक सलाई में कर दूंगी ऐसे वापिस ले जाओंगी ये भी ये भी क्योंकि फंदे उठाओंगी तो मुझे मुझे इधर को चाहे सलाई का ये एक सलाई में कर देंगे अब हम फंदे उठाएंगे इस सलाई का मुझे इधर को चाहे था इसलिए मैंने ये फंदे एक सलाई में कर दिये अब हम यहां से फंदे उठाएंगे यहां से तो गले की गले बनाने वाली चार सलाई से उससे भी तीन सलाई उससे भी बन जाएगा वसे दो सलाई से भी बन जाता है लेकिन मेरे पास यह तार वाली है तो मैं इससे बनाऊंगी इस तरीके से यहां से हम धागा लगाएंगे मुझे चाहिए 90 फंदे आपको बड़ा बनाना है तो आपको 4-6 फंदे फालतु डालने पड़ेंगे तो मैं इस तरीके से ये किनारे किनारे से उठाके मैं 18 फंदे उठाऊंगे इधर और 18 ही मैं इधर उठाऊंगे और 56 फंदे मेरे इधर हैं तो मेरे 90 फंदे के करीब हो जाएंगे तो मेरा तो हो जाएगा तो मैं आपको ये इस तरीके से फंदा उठाना बता रही हूं ये इक किनारे में से जो फंदा हमारा किनारे का फंदा है वही उठता है और ये उठाओ फंदे तो ज़्यादा उठ जाएंगे इसमें लेकिन हमें 18 ही चाये तो हम 18 ही उठाएंगे मैंने 17 फंदे उठाए इधर, 17 उधर उठाऊंगी, अब मैं इनको भी बुन के ले जाऊंगी, जो मेरी ये कान जो बने हुए, इनको भी ऐसे बुन के ले जाऊंगी, उधर तक, ये इस तरीके से, इन सब को मैं बुन के ले जाऊंगी, फिर मैं यहाँ फंदे उठाऊंगी, सत्रा ही फंदे उठाओंगी मैं यहां देखो इक किनारा जो है दिख रहे न देखो इसी तरीके से मैं यहां भी यह सत्रा फंदे उठा के ले जाओंगी फिर आगे बताती हूं अब मेरे पूरे फंदे उठाओंगे अब मैं देखो क्या मैं उल्टी से भी सीधा बना के ले जाओंगी क्योंकि मैंने जो स्वेटर बनाया था इसका उसमें सारी जगह उल्टा उल्टा डाल रखा तो टोपी में भी उल्टा ही डालूंगी आपको खुछ चाहिए होगा तो ऑगे कि बना social आप इसी तरीके से हैं इसी सीधी सेहेटे में सीधाही बनाओंगी उल्टी से ही बनाओंगी तो गार्ऩ ओर से उल्टा-एद्वा यह इसी तरीके से देखो अब बनाता है इस तरीके से बनता है कुछ भी नहीं भड़ाना बढ़ाना कुछ नहीं है अब खाली बनाते हो जाना है मैं तो बनाऊंगी 3 इंच, आपको 4 इंच के करीब बनेगा, आप बच्चे का सर देखना पड़ेगा कि कितना बड़ा है, यह कान के पीछे तक आते हैं यह जो यह कान बने हुए हैं यह, तो उसके बाद जो आगे को होता है मापफ़ा, तो उसको नापके आपको बनाना तो आपको चार इंच के करीब बनाना पड़ेगा तो आप मैं आपको बताते हुए तो खाली बॉडर बना दूंगे आगे एक सीधा, एक उल्टे का जब ये मेरा पूरा हो जाएगा तो आप भी बॉडर बना देना और उसके बाद खंदी बंद कर देना कुछ नी करना किसमें अगर थोड़ा लूज लगता है तो यह किनारी अगर आप लोगों को करोशे आता है तो एक करोशे की किनारी बन जाता है सलाई पूरी हो गई अब सीधी साइड से भी फिर मैं सीधा ही बनाऊंगी उल्टी से भी सीधा बनाओंगी सीधे से भी उल्टा बनाओंगी इसी तरह किसे ये गाडर बनता चला जाएगा देखो ये उल्टा जो उल्टी किनारी आते हैं ये उल्टी उल्टी किनारी अब मैं आपको बताते हूं जब मेरा ये पूरा फिनिस हो जाए फिर मैं आपको दि डिजेन डालना चाहो तो डिजेन भी टाल सकते होलका फुल का अब इसे माथे के ऊपर है डिजेन तो क्या आएगा पर इस तरीके से देखो अब दोनों तरफ से मैं सिधा सिधा बनाऊंगी तो यह उल्टी किनारी आएगी इधर भी पीछे से भी जब मैं बना रहे हूं तो ऐ इतना मैंने एक एक दो थीन चार पांक छए मैंने 12 धारी में चोबिस सलाई बनाई है 12 धारी बनाई दोना दिया और ये शे सलाई का बॉडर बना दिया अब मैंने य धागा रखा है मैं ये करोशे का थोड़ा सा आगे वह बना दूंगी फिर यहां से फंदे उठाओंगी यहां से फंदे उठेंगे नीचे गड़े पर बांदने के लिए बटन लगाने के लिए देखो इस तरीके से दिखेगा यह पीछे साइट से इस तरीके से दिखेगा यह जब यह बन जाएगा पूरा तब यह अच्छा लगेगा यह इस तरीके से फिर इस बच्चे का मुह आ जाएगा आगे जब पहेंता तो सुन्दर लगता है खरगोश टाइप का मैं करोशे की इस तरीके के लिए इस बना रहे हूँ आगे को थोड़ा सा सुन्दर भी दिखता है देखो इस तरीके से इस तरीके से देखो इस तरीके के लगेगा परे देखो करोशे से ऐसे बन गया देखो अब मैं यहां से फंदे उठाओंगी इसलिए मैंने धागा इधरी छोड़ रहा है यही से फंदे उठाओंगी जो नीचे जो बटन लगेगा उसके लिए मुझे यहां बटन के लिए फंदे बढ़ाने पढ़ेंगे तो देखो मैं करोशे से बढ़ा रहे हूँ दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस दस फंदे मेरे इधर बढ़ेंगे, दस फंदे मेरे उधर बढ़ेंगे अब मैं करोशे से हटा दूँगे, अब मैं सलायों से बनाऊंगे इस तरीके से अब सलायों से यह फंदे, दो, तीन, इस तरीके से जितने मैंने चेन बनाए उतने मैं फंदे उठा दूँगे एक, दो, तीन, चार, पांच, चेन डाली थे मैंने दस फंदे उठा दिया, अब मुझे यहां से फंदे उठाने जितने मेरे उठ जाएं, यह गले के नीचे के लिए बॉर्डर बने गई यह यहां पर हमें फंदे उठा के बताते हूं कि मेरे कितने फंदे उठे हैं और कितने बनाने हैं इस तरीके से जितनी भी हमारे सलाई बनी हैं न, यह किनारे में जो सीधा फंदा आ जाता है, यह फंदे उठाने के काम आता है, इसलिए हम किनारे में एक फंदा सीधा डालते हैं अब मैंने यहां तक फंदे उठा ले देखो यह अब मुझे यहां भी फंदे चाहे होंगे दस तो कैसे डालूँगी देखो इस तरह के से फंदे बढ़ाऊंगी देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यह नीचे हमारे बटन काज के लिए है अब मैं इनको थोड़ा धीरे से बनाऊंगी नीचे यह फंदे खुलने वाले होते हैं सीधा बनाऊंगी दोनों तरफ से मुझे सीधा सीधा बनाना इसकी बेल्ट भी जो बनाऊंगी मैं यह सीधा सीधा बनाऊंगी इस तरीके से जरा ये खुलने वाला फंदा होता ना फंदे हाथ से डले हुए तो ये थोड़ा अराम से करना पड़ता इसके लिए इस तरीके से इनको जड़ा थोड़ा नोकिली सलायों से बनाना पड़ता है एक बारी में ताकि ये गिरे ना फंदे थोड़ा हाथ से डले होते हैं तो ये सिंगल धागेगा होता है बस अब मैं दोनों तरफ से ये ऐसी जैसी ये बनाए मैंने उल्टा-उल्टा इस तरह से दोनों तरफ से मैं ये सिदह सिदह बनाके दोनों तरफ उल्टा-गांट फिर मैं बताते हो आगे काज कहां पर बनेगा है देखो ये दस फंदे इदर दस फंदे इदर बढ़ाने के बाद मेरे ये 60 फंदे के करीवा हैं 60 अपको थोड़ा सा जाधा लगेंगे क्यो कि छोटे बच्चे का है तो दो काज लगेंगे कभी आगे पीछे खिसकाने के लिए देखो यह मैंने आगे धागा करा यह उतारा यह बनाया यह जो उतारा है इसको गिरा देना है ठीक है अभी हम फिर दो फंदे तीन फंदे मैं सिधे बना रहे हूं फिर इसके बाद यहां पे चार फंदे बना रहे हूं सिधे ताकि काज इदर आए फिर हम धागा आगे करेंगे फिर इसको उतारेंगे इसको बुनेंगे जो उतारा है फंदा उसको उठा के गिरा देंगे ऐसे करके गिरा देंगे काज बन बनाऊंगे उपर इसके बाद यह तीन और बनेंगे तीन गार्डर और बनेंगे मेरे उपर तो फिर मैं बंद कर दूँगी तो मेरे टोपी त्यार हो जाएगी अब मेरा ये बॉर्डर बन गया, अब मैं फंदे बंद करतूंगी, तो देखो मैं फंदे बंद कैसे करूंगी, एक सीधा बुना, इसको इसके उपर गिरा है, फिर एक उल्टा बनाया, ये न फिर टाइट ने होता नीचे, गले में न ढिला होगा, बच्चे का है न तो थोड इस तरीके से गटाया हो, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा बनके देखो, इस तरीके से किनारी आजाते है, इस तरीके से किनारी आईगी है, इस तरीके से, इस सीधा बनाया है, ये उठा के गिराया, फिर उल्टा बनाया है एक, इसी तरीके से सारे फंदे गटाने, तो सुन्दर से किनारी आ जाती है देखो यह अच्छी से आ जाती है बच्चे का गले में टाइट भी ने होगा देखो बन गई टोपी अब दो बटन भी रखें मैंने मैं यहां पर एक बटन इदर लगा दूँगे एक आगे लगा दूँगे ताकि यह इस तरीके से आ जाएगा बटन इसके उपर आ जाएगे आपको बड़ा बनाना है तो आपको थोड़ा सा यह फंदे मैंने 10 डालें तो आपको 12-14 फंदे डालने पड़ेंगे और यह तो छोटा है ने इसलिए देखो यह दो बटन आ जाएगे देखो लग रहा है ने क्यूटी सा देखो इस तरीके से यह बन गई बिल्ली टोपी यह खरगोश टोपी कुछ भी को यह पीछे साइड से इस तरीके से आये गए देखो तो यह जो मैंने एक सिधा एक उल्टा गटाया था देखो तो यह टाइट नहीं होता है यह बच्चे की गर्दन के लिए थोड़ा लूज होना चाहिए तो अ बड़ा बनाओगे तो यह तो छोटा बच्चे है तो इसलिए छोटे बच्चे का अब देखो चाहिए एक ही बटन लगा लो चाहिए दो लगा लो पर मैंने दो काज बनाए कि ताकि यह थैंक्यू आपको कुछ भी पूछना हो आप पूछ सकते हो दुबारा से जहां पर न अब बेफंदे हैं तो आपको थोड़ा ज्यादा बैए उल्टा उल्टा बना के बोर्डर बना देना आगे अक रोशे आता तो यह करोशे की लेस बना दो नहीं तो वैसे भी अच्छा लगता बड़े बच्चे का बड़ा मूह वहता तो थोड़ा सई से आ जाता है ठेंक्य लाइक करना सेर करना मुझे मुझे टिपनी जरूर करना मुझे सस्क्राइब जरूर करना और जो भी पूछना होगा पूछ सकते हो और अगली वीडियो का इंतजार करो उन मिलेगी तो अगली वीडियो वीडियो तो मेरे बहुत सारे आ रहें कि मुझे यह सिकाओ उसिकाओ ते उल्टे साइड से ऐसे, सीधी साइड से ऐसे थैंक यू, लाइक करना और जरू टिपने करना, मुझे सब्सक्राइब करना, प्लीस सब्सक्राइब करना, थैंक यू